C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय ग्यारह। Parimap और Kshetraphal. पृष्ठ दो सौ सैंतीस। ग्यारह दशमलव पाँच दशमलव दो। Vrut का Kshetraphal. निम्न पर विचार कीजिए। एक किसान खेत के केंद्र पर सात मीटर त्रिज्या वाली एक फूलों की क्यारी खोदता है। उसे खाद को खरीदने की आवश्यकता है। यदि एक Varg मीटर Kshetraphal के लिए एक किलोग्राम खाद की आवश्यकता हो तो उसे कितने किलोग्राम खाद खरीदनी चाहिए? पृष्ठ दो सौ अड़तीस। दस रुपये प्रति Varg मीटर की दर से दो मीटर त्रिज्या वाले एक वृत्ताकार टेबल के ऊपरी सतह पर पॉलिश कराने का व्यय क्या होगा? क्या आप बता सकते हैं कि इन स्थितियों में हमें क्या ज्ञात करने की आवश्यकता है, Kshetraphal या Parimap? ऐसी स्थितियों में हमें वृत्ताकार क्षेत्र का Kshetraphal ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। आइए ग्राफ पेपर की सहायता से हम एक वृत्त का Kshetraphal ज्ञात करते हैं। चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त को ग्राफ पेपर पर बनाइए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन चार। यहाँ एक वृत्त को ग्राफ पेपर पर बनाया गया है। वृत्त के द्वारा घिरे हुए वर्गों को गिनकर इसका Kshetraphal ज्ञात कीजिए। क्योंकि किनारे सीधे नहीं हैं, हमें इस विधि से वृत्त के Kshetraphal का एक कच्चा यानी रफ अनुमान ही प्राप्त होता है। एक और विधि से वृत्त का Kshetraphal ज्ञात करते हैं। एक वृत्त बनाइए और उसके अर्ध भाग को छायांकित कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन पाँच एक। अब वृत्त को आठ भागों में मोड़िए और उन्हें मुड़ी हुई तहों के अनुदिश में काटिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन पाँच दो। आकृति ग्यारह दशमलव तीन पाँच एक। यहाँ एक वृत्त को दो भागों में बांटकर एक भाग को छायांकित किया गया है। दो। यहाँ एक वृत्त को आठ भागों में बांटकर चार भागों को छायांकित किया गया है।
अलग-अलग टुकड़ों को, जैसा आकृति ग्यारह दशमलव तीन छह में दिखाया गया है, व्यवस्थित कीजिए, जो एक स्थूल रूप से यानी रफली Samantar Chaturbhuj को दर्शाता है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन छह। यहाँ वृत्त के भागों को जोड़कर एक Samantar Chaturbhuj प्राप्त हुआ है। जितने अधिक त्रिज्याखंड होंगे, उतना ही सही Samantar Chaturbhuj हमें प्राप्त होता है। जैसा ऊपर दिया गया है, यदि हम वृत्त को चौंसठ त्रिज्याखंडों में विभाजित करें और उन्हें व्यवस्थित करें तो हमें लगभग एक Aayat प्राप्त होता है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन सात। यहाँ एक वृत्त और एक Aayat दिया गया है। इस Aayat की चौड़ाई क्या है? इस Aayat की चौड़ाई वृत्त की त्रिज्या ही है, अर्थात आर। जैसा कि पूरे वृत्त को चौंसठ त्रिज्याखंडों में विभाजित किया गया तथा प्रत्येक ओर बत्तीस त्रिज्याखंड हैं। Aayat की लंबाई बत्तीस त्रिज्याखंडों की लंबाइयों के बराबर है, जो वृत्त की परिधि की आधी है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन सात। पृष्ठ दो सौ उनतालीस। वृत्त का Kshetraphal बराबर बनाए गए Aayat का Kshetraphal बराबर L गुणा B बराबर परिधि का आधा गुणा त्रिज्या बराबर कोष्ठकों में एक बटा दो गुणा दो पाई आर गुणा आर बराबर पाई आर का Varg. अतः वृत्त का Kshetraphal बराबर पाई आर Varg. इन्हें कीजिए। ग्राफ पेपर पर अलग-अलग त्रिज्याओं के वृत्तों को बनाइए। वर्गों की संख्या को गिनकर Kshetraphal ज्ञात कीजिए। सूत्र का प्रयोग करके भी Kshetraphal ज्ञात कीजिए। दोनों उत्तरों की तुलना कीजिए। उदाहरण सत्रह है। तीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। हल, त्रिज्या आर बराबर तीस सेंटीमीटर। वृत्त का Kshetraphal बराबर पाई आर Varg बराबर तीन दशमलव एक चार गुणा तीस Varg बराबर दो हजार आठ सौ छब्बीस Varg सेंटीमीटर।
उदाहरण अठारह। एक वृत्ताकार बगीचे का व्यास 9.8 मीटर है। इसका Kshetraphal ज्ञात कीजिए। हल, व्यास d बराबर 9.8 मीटर, अतः त्रिज्या r बराबर 9.8 भाग दो बराबर 4.9 मीटर। वृत्त का Kshetraphal बराबर पाई आर वर्ग बराबर बाईस बटा सात गुणा चार दशमलव नौ का वर्ग वर्ग मीटर बराबर बाईस बटा सात गुणा चार दशमलव नौ गुणा चार दशमलव नौ वर्ग मीटर बराबर पिछहत्तर दशमलव चार छः वर्ग मीटर। उदाहरण उन्नीस। संलग्न आकृति दो वृत्तों को दर्शाती है जिनका केंद्र समान है। बड़े वृत्त की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर और छोटे वृत्त की त्रिज्या 4 सेंटीमीटर है। ज्ञात कीजिए ए बड़े वृत्त का Kshetraphal, बी छोटे वृत्त का Kshetraphal, सी दोनों वृत्तों के बीच छायांकित भाग का Kshetraphal. पाई बराबर तीन दशमलव एक चार। हल ए बड़े वृत्त की त्रिज्या बराबर 10 सेंटीमीटर, अतः बड़े वृत्त का Kshetraphal बराबर पाई आर वर्ग बराबर तीन दशमलव एक चार गुणा दस गुणा दस बराबर तीन सौ चौदह वर्ग सेंटीमीटर। बी छोटे वृत्त की त्रिज्या बराबर चार सेंटीमीटर, छोटे वृत्त का Kshetraphal बराबर पाई आर वर्ग बराबर तीन दशमलव एक चार गुणा चार गुणा चार बराबर पचास दशमलव दो चार वर्ग सेंटीमीटर। सी छायांकित भाग का Kshetraphal बराबर तीन सौ चौदह घटा पचास दशमलव दो चार वर्ग सेंटीमीटर बराबर दो सौ तिरसठ दशमलव सात छह वर्ग सेंटीमीटर। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव तीन। एक, निम्न त्रिज्याओं वाले वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए। पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। ए चौदह सेंटीमीटर, बी अट्ठाईस मिलीमीटर, सी इक्कीस सेंटीमीटर।
दो, निम्न वृत्तों का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। दिया गया है ए त्रिज्या बराबर चौदह मिलीमीटर, पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। बी व्यास बराबर उनचास मीटर। सी त्रिज्या बराबर पाँच सेंटीमीटर। तीन, यदि एक वृत्ताकार शीट की परिधि एक सौ चौवन मीटर हो तो इसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। शीट का Kshetraphal भी ज्ञात कीजिए। पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। पृष्ठ 240। चार, इक्कीस मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार बगीचे के चारों ओर माली बाड़ लगाना चाहता है। खरीदे जाने वाले आवश्यक रस्से की लंबाई ज्ञात कीजिए यदि वह दो पूरे चक्कर की बाड़ बनाना चाहता है। चार रुपये प्रति मीटर की दर से रस्से पर व्यय ज्ञात कीजिए। पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। पाँच, चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक वृत्ताकार शीट में से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त को निकाल दिया जाता है। शीट के शेष भाग का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। छह, साइमा एक दशमलव पाँच मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार टेबल कवर के चारों ओर किनारी लगाना चाहती है। आवश्यक किनारी की लंबाई ज्ञात कीजिए और पंद्रह रुपये प्रति मीटर की दर से किनारी लगाने का व्यय ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। सात, दी गई आकृति व्यास के साथ एक अर्धवृत्त है, उसका Parimap ज्ञात कीजिए। आठ, पंद्रह रुपये प्रति Varg मीटर की दर से एक दशमलव छह मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार टेबल के ऊपरी सतह पर पॉलिश कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। नौ, शाझली चवालीस सेंटीमीटर लंबाई वाली एक तार लेती है और उसे एक वृत्त के आकार में मोड़ देती है। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। इसका Kshetraphal भी ज्ञात कीजिए। यदि इसी तार को दोबारा एक Varg के आकार में मोड़ा जाता है तो इसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या होगी? कौन सी आकृति अधिक Kshetraphal घेरती है, वृत्त या Varg? पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए।
दस। चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक वृत्ताकार गत्ते की शीट में से तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्तों को और तीन सेंटीमीटर लंबाई तथा एक सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक Aayat को निकाल दिया जाता है, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। शीट के शेष भाग का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। ग्यारह है। छह सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट के टुकड़े में से दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त को काट दिया जाता है। शीट के शेष भाग का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। बारह है। एक Vrut ki Paridhi इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर है। Vrut की त्रिज्या और Kshetraphal ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। तेरह है। एक वृत्ताकार फूलों की क्यारी के चारों ओर चार मीटर चौड़ा पथ है तथा फूलों की क्यारी का व्यास छियासठ मीटर है। इस पथ का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। चौदह है। एक वृत्ताकार फूलों के बगीचे का Kshetraphal तीन सौ चौदह वर्ग मीटर है। बगीचे के केंद्र में एक घूमने वाला फव्वारा यानी स्प्रिंकलर लगाया जाता है, जो अपने चारों ओर 12 मीटर त्रिज्या के Kshetraphal में पानी का छिड़काव करता है। क्या फव्वारा पूरे बगीचे में पानी का छिड़काव कर सकेगा? पाई बराबर तीन दशमलव एक चार। पंद्रह है। आकृति में अंतः और बाह्य वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। सोलह है। अट्ठाईस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक पहिए को तीन सौ बावन मीटर दूरी तय करने के लिए कितनी बार घुमाना पड़ेगा? पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। सत्रह है। एक वृत्ताकार घड़ी की मिनट की सुई की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर है। मिनट की सुई की नोक एक घंटे में कितनी दूरी तय करती है? पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए।
पृष्ठ दो सौ इकतालीस। ग्यारह दशमलव छः Ekaiyon ka roopantar. हम जानते हैं कि एक सेंटीमीटर बराबर दस वर्ग मिलीमीटर है। क्या आप बता सकते हैं कि एक वर्ग सेंटीमीटर में कितने वर्ग मिलीमीटर होते हैं? आइए हम ऐसे ही प्रश्नों को खोजें और ज्ञात करें कि क्षेत्रफलों को मापते हुए इनकी इकाइयों को कैसे रूपांतरित किया जाता है। ग्राफ पेपर पर एक सेंटीमीटर भुजा वाला एक Varg बनाइए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन आठ। आप देखेंगे कि एक सेंटीमीटर वाले इस Varg को सौ वर्गों में विभाजित किया जा सकता है और प्रत्येक Varg की भुजा एक मिलीमीटर है। एक सेंटीमीटर भुजा वाले Varg का Kshetraphal बराबर सौ वर्गों का Kshetraphal, जिसकी प्रत्येक भुजा एक मिलीमीटर है। अतः एक वर्ग सेंटीमीटर बराबर सौ गुणा एक वर्ग मिलीमीटर या एक वर्ग सेंटीमीटर बराबर सौ वर्ग मिलीमीटर। इस प्रकार एक वर्ग मीटर बराबर एक मीटर गुणा एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर गुणा सौ सेंटीमीटर। एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर बराबर दस हजार वर्ग सेंटीमीटर। अब क्या आप एक वर्ग किलोमीटर को वर्ग मीटर में बदल सकते हैं? मीट्रिक प्रणाली में भूखंड के Kshetraphal को हेक्टेयर में मापा जाता है। संक्षेप में एच ए लिखा जाता है। इस प्रकार एक हेक्टेयर बराबर सौ गुणा सौ वर्ग मीटर बराबर दस हजार वर्ग मीटर। जब हम Kshetraphal की एक इकाई को छोटी इकाई में बदलते हैं तो परिणाम स्वरूप इकाइयों की संख्या अधिक होगी। उदाहरण के लिए एक हजार वर्ग सेंटीमीटर बराबर एक हजार गुणा सौ वर्ग मिलीमीटर बराबर एक लाख वर्ग मिलीमीटर। परंतु जब हम Kshetraphal की एक इकाई को बड़ी इकाई में बदलते हैं तो बड़ी इकाइयों की संख्या कम होगी। उदाहरण के लिए एक हजार वर्ग सेंटीमीटर बराबर एक हजार भाग दस हजार वर्ग मीटर बराबर शून्य दशमलव एक वर्ग मीटर।
इन्हें कीजिए। निम्न को बदलिए। एक, पचास Varg सेंटीमीटर को Varg मिलीमीटर में। दो, दो हेक्टेयर को Varg मिलीमीटर में। तीन, दस Varg मीटर को Varg सेंटीमीटर में। चार, एक हज़ार Varg सेंटीमीटर को Varg मिलीमीटर में। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.